अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel. मैं उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर वाफ़ियत से होंगे। आज हम बनाएंगे chicken spring roll, जो कि हम घर की शीट्स के साथ बनाकर रेडी करेंगे और बहुत ही जल्दी ये रोल्स बनकर तैयार हो जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसकी जो है ना वो तैयार करेंगे मिक्सचर, जो हमने इसके अंदर ऐड करना है, फिल करना है। सबसे पहले मैंने ले लिया तीन जवे लहसुन के और थोड़ा सा मैंने एक चम्मच डाला है तकरीबन ऑयल। और अब इसको थोड़ा सा हम इसका कलर चेंज करेंगे, बिल्कुल कलर चेंज नहीं करना, बस थोड़ा सा इसको सोते करेंगे हम। और यहाँ पर जी अब अब हम इसके अंदर तकरीबन एक अदद डालेंगे प्याज, और बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया था, मैंने इस तरीके से कट कर लिया था। अब इसके अंदर मैं ये प्याज डाल दूँगी। अब यहाँ पर थोड़ा सा सोते करेंगे प्याज को, और प्याज को आपने ज़्यादा जो है ना डार्क ब्राउन नहीं करना और ब्राउन भी नहीं करना, बस थोड़ा सा इसको आपने ना सोते ही करना है। अब यहाँ पर जी ये देखें हमारा प्याज कुछ इस तरीके से हो चुका है। अब यहाँ पर इसके अंदर हम डालेंगे गाजर। तो गाजर हम इसलिए पहले डालेंगे क्योंकि गाजर थोड़ी सी हार्ड होती है, इसलिए वो थोड़ी सी ना गल जाएगी, इसलिए हम गाजर को सबसे पहले डालेंगे। तो जी यहाँ पर अब हम एक अदद तकरीबन मैंने कट की थी गाजर, इस तरीके से जूलियन कट कर ली थी, आप इस तरीके से कट कर लीजिएगा। मैंने गाजर इसके अंदर डाल दी। अब गाजर को थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे और गाजर को ना तकरीबन तीन से चार मिनट हम पकाएंगे, क्यों हमने इसका क्रंच रखना है, लेकिन गाजर को थोड़ा सा गलाएंगे कि बिल्कुल भी कच्ची ना रहे, तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा गला लेंगे अपनी गाजर को। अब यहाँ पर ये देखें इसको मैं मिक्स कर रही हूँ, तकरीबन तीन से चार मिनट हम इसको पकाएंगे गाजर को अच्छे तरीके से। तो ये स्प्रिंग रोल्स और ये रोल्स ना बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होते हैं। और यहाँ पर तीन से चार मिनट तकरीबन हो चुके हैं। और यहाँ पर मैंने ले ली थी आधा किलो बंद गोभी और इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया था। तो जी यहाँ पर अब मैंने डाल दी है बंद गोभी और इसको अच्छे से हम करेंगे मिक्स। और ये देखें ये सारी गोभी मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब इसको मिक्स करेंगे। ये बहुत ही सिंपल चीज़ों के साथ तैयार होते हैं रोल्स, लेकिन बहुत अच्छे बनकर तैयार होते हैं। और इसे रोल्स को बनाने के लिए जो मैंने शीट्स यूज़ की हैं, मैंने ख़ुद होममेड शीट्स यूज़ की हैं। तो बहुत जल्दी इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, तो आप उस रेसिपी को ज़रूर देखिएगा। बहुत ही आसानी हो जाती है, आपको बाहर ला बाहर से शीट्स लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर में मौजूद शीट्स के साथ ना आप अपने रोल्स बना सकते हैं। और बाहर से तो छोटे छोटे सी रोल्स मिलते हैं। और यहाँ पर जी एक अदद शिमला मिर्च डाल दी, अब इसको मिक्स करेंगे। और बाहर से छोटे छोटे रोल्स की शीट्स मिलती हैं, तो घर में आप बड़े साइज़ की भी शीट्स ना बना सकते हैं। और मैं आपके साथ ज़रूर रेसिपी शेयर करूँगी इंशाल्लाह बहुत जल्द। तो आपने उसको उसके साथ है ना उसको ज़रूर देखना है और उससे अपनी ये रोल्स की जो शीट्स है ना वो घर पर तैयार करनी है। अब जी यहाँ पर शिमला मिर्च भी हमने इसके अंदर डाल दी। अब इसको थोड़ा सा हम कर लेंगे सोते। और यहाँ पर जी सोते कर ली हमने सारी सब्जियाँ। अब मैं इसके अंदर डालूँगी जो हमने इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करने हैं। सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूँगी हॉट सॉस, तकरीबन दो खाने के चम्मच मैंने इसके अंदर भर के डाले।
तो आप मेज़र करके डालिएगा। तो यहाँ पर जी तीन चम्मच मैंने तकरीबन इसके अंदर डाल दिए सोया सॉस के। तो अब यहाँ पर तकरीबन एक चौथाई चम्मच डाला है काली मिर्ची के पाउडर का और एक चम्मच का तकरीबन पाँचवा हिस्सा डाल दिया कुटी हुई लाल मिर्ची का। अब इसको यहाँ पे अच्छे से मिक्स करेंगे और यही स्पाइसेस हमें इसके अंदर ऐड करने थे। इसके अलावा हम इसके अंदर कोई स्पाइस ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये जो रोल्स हैं ना, इसके अंदर यही स्पाइसेस यूज़ होते हैं। अब जी यहाँ पर तकरीबन मैंने इस सारे मिक्सचर को मिक्स कर लिया। अब यहाँ पर हम इसके अंदर डालेंगे नमक और नमक इसके अंदर जो है ना आप कम या ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल सकते हैं। और मैंने तकरीबन एक चम्मच से थोड़ा सा कम ही डाला, हाफ़ चम्मच तकरीबन मैंने इसके अंदर डाला था नमक का। तो आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो वैसे भी इफ़्तार के टाइम इतना स्पाइसी खाना तो अच्छा नहीं लगता, नमक और मिर्ची थोड़ी सी कम ही हो तो वो मुनासिब मिकदार हो तो अच्छी लगती है। तो इसलिए यहाँ पर मैंने तकरीबन चार सौ जो है ना ग्राम मैंने लिया था चिकन, उसको मैंने बॉयल कर लिया था, फिर उसको मैंने श्रेड कर लिया था। तो आप इस तरीके से कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जी अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट पकाएंगे तो हमारा जो मिक्सचर है ना वो बनकर माशाल्लाह से रेडी हो चुका है। तो ये देखें यहाँ पर हमारा मिक्सचर जो है ना, चिकन भी अब हमने अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लिया और तकरीबन दो से तीन मिनट इसको हो चुके हैं। तो ये देखें हमारा मिक्सचर कितना अच्छा लग रहा है और बहुत ही कम चीज़ों में इसके साथ ये मिक्सचर जो है ना रोल्स का तैयार हो जाता है। इसके अंदर कोई ज़्यादा मतलब आपके कहें कि हमारा बहुत एक्सपेंस हो जाता है तो इसमें कोई एक्सपेंस नहीं होगा। सिर्फ सब्जियां तो आम रूटीन में आप लेते ही होंगे तो सब्जियों के साथ ये बन जाता है। यहाँ पर ये बनकर तैयार हो चुका है। अब जी यहाँ पर हम अब फिलिंग कर लेंगे अपने रोल्स की। और जो शीट्स की मैं आपके साथ बात कर रही थी, ये वो शीट्स हैं जो मैंने घर पर बनाकर तैयार की हैं। तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये रेसिपी आपके पास आ जाएगी, तो आप इसको देख लीजिएगा। अब यहाँ पर ये देखें ये मिक्सचर माशाल्लाह से हमारा ठंडा हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर जो है ना रखूँगी। इस तरीके से आपने मिक्सचर रख लेना है। तो बहुत ज़्यादा आपने फिल नहीं करना, बहुत ज़्यादा मिक्सचर अच्छा भी नहीं लगता, वो ओवरलोडेड हो जाता है। अब यहाँ पर ये देखें इस तरीके से दोनों साइड्स को आपने पकड़ना है और इस तरीके से आपने इसको फोल्ड कर लेना है। और कोशिश कीजिएगा जब आपने रोल्स को फ्राई करना है तो उनको लाइट फ्लेम पे करना, आज बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी। तो जितनी लाइट फ्लेम पे करेंगे उतने अच्छे से रोल्स बनकर तैयार होंगे। अब जी यहाँ पर इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे। अब मैं इसके ऊपर ना मैदे की स्लरी मैंने बनाकर तैयार की थी, मैदे के अंदर पानी डाल दिया था उसको मिक्स करके। अब यहाँ पर ये देखें इसको हम इस तरीके से फोल्डिंग इसकी मैंने कर ली और देखें कितनी आसानी तरीके से फोल्डिंग इनकी होगी रोल की। और अब ये देखें हमारा रोल बनकर हो चुका है तैयार। यहाँ पर मैंने ले लिया है पैन और हमारे रोल्स जो थे वो बड़े साइज़ के थे, इसलिए बड़ा ही पैन मैंने लिया है। और इसके अंदर ज़्यादा मिकदार में मैंने डाल दिया ऑयल। अब ऑयल हमारा तकरीबन गर्म हो चुका है। अब एक एक करके हम इसके अंदर डाल देंगे रोल। और ये देखें यहाँ पर एक एक करके मैं इसके अंदर रोल डाल रही हूँ और देखें कितने अच्छे हमारे रोल्स लग रहे हैं। तो ये साइज़ में भी बड़े बनकर तैयार हुए थे। नॉर्मली हम जो शीट्स मंगवाते हैं वो छोटी होती हैं, उसके साथ रोल्स इतने बड़े नहीं बनते, बस छोटे छोटे बनते हैं। तो इसलिए हम जो घर में शीट तैयार करेंगे ना उसके साथ रोल जो होते हैं ना वो बड़े बनकर तैयार होते हैं। तो इसलिए आप इसे ना हमारी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो यहाँ पर ये देखें, ये रोल्स मैंने सारे इसके अंदर डाल दिए और हल्की आंच पे आपने इसको पकाना है रोल्स को। ज़्यादा आपने आंच तेज़ नहीं रखनी। अगर तेज़ आंच रखेंगे तो आपके ना फ्राई जो है ना चीज़ें वो अच्छी फ्राई नहीं होती। तो मीडियम फ्लेम पर हमेशा चीज़ें ना फ्राई की जाती हैं, ज़्यादा आंच नहीं की जाती। और ये देखें, यहाँ पर तकरीबन इसको सात से आठ मिनट हो चुके थे। यहाँ पर मैं इनकी साइड्स चेंज कर दूँगी और ये देखें, इस तरीके से हम इसकी साइड्स चेंज करेंगे। और आपने भी सारे रोल्स की इस तरीके से साइड चेंज कर लेनी हल्के हाथों से कीजिएगा कि ये फोल्डिंग ना खुल जाए, लेकिन ये बहुत अच्छे तरीके से फोल्ड हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हल्के हाथों से कीजिएगा। और ये देखें यहाँ पर हम इनको पका लेंगे और ये देखें कितना अच्छा माशाल्लाह से हमारे रोल्स का कलर आया और और बिल्कुल भी ये फटे भी नहीं है। होता है ना घर में शीट्स बनाए तो वो फट जाती है या उसमें क्रैक्स से आ जाते हैं, मिक्सचर बाहर आ जाता है और बिल्कुल भी इस तरीके से नहीं हुआ और बहुत अच्छे से रोल्स हमारे माशाल्लाह से बनकर तैयार हुए हैं। ये देखें इनकी फ़ाइनल लुक और बहुत ही क्रंची बनकर तैयार हुए थे बाहर से। और ये है इनकी फ़ाइनल लुक। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उनको लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें और वीडियो को हमेशा पूरा देखा करें, कभी भी स्किप करके ना देखा करें, क्योंकि वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको रेसिपी की समझ आएगी। यहाँ पर ये देखें, ये रोल मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, अंदर से इसकी लुक कैसी है। तो जैसे ये बाहर से अच्छा बहुत बनकर तैयार हुआ था, अंदर से भी बहुत मज़े का बनकर तैयार हुआ था। और ये देखें, ये इसकी फ़ाइनल लुक है। मिक्सचर हमारा ना तो बहुत ज़्यादा है ना तो बहुत कम।